आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा कि देश के विकास में राष्ट्रीय चरित्र की अहम भूमिका है और नई पीढ़ी में राष्ट्रीय चरित्र को गढ़ने, उन्हें आधुनिक और नई दिशा देने में सबसे बड़ा दायित्व शिक्षकों का है। प्रधानमंत्री आज भोपाल में नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देने के लिए आयोजित कार्यक्रम को वीडियो संदेश के ज़रिए संबोधित कर रहे थे। इस कार्यक्रम में पाँच हज़ार पाँच सौ अस्सी शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिए गए। नई शिक्षा नीति की विशेषताओं का उल्लेख करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि इसमें पारंपरिक ज्ञान के साथ भविष्य की नई तकनीक का भी समावेश है। मातृभाषा में पढ़ाई के महत्व पर प्रकाश डालते हुए श्री मोदी ने कहा कि मातृभाषा में पढ़ाई का अवसर नहीं मिलना सामाजिक न्याय के विरुद्ध है और हमने इस भेदभाव को दूर कर नई शिक्षा नीति में क्षेत्रीय भाषाओं में भी पढ़ाई के अवसर सृजित किए हैं। भोपाल के भेल स्थित सीएम राइज शासकीय महात्मा गांधी उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बरखेड़ा में आयोजित इस कार्यक्रम को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी संबोधित किया और सांकेतिक रूप से दस शिक्षकों को नियुक्ति पत्र प्रदान किए। श्री चौहान ने कहा कि शिक्षक की नौकरी साधारण नहीं है, शिक्षक बच्चों का भविष्य बनाने का कार्य करते हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव के समापन के अवसर पर 9 से 15 अगस्त तक मेरी माटी मेरा देश अभियान मध्य प्रदेश के सभी गाँवों में सफलतापूर्वक चलाया गया। इस संबंध में आज भोपाल में केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय की सचिव मीता राजीव लोचन ने राज्य स्तरीय समीक्षा बैठक की। सुश्री मीता ने बताया कि कार्यक्रम देश भर में जन भागीदारी और विशेषकर युवाओं की भागीदारी से सफल रहा। देश के तीन लाख पैंसठ हज़ार गाँव और शहरों में इसका आयोजन किया गया। साथ ही करीब चार करोड़ लोगों ने पंच प्रण की शपथ ली। उन्होंने बताया कि प्रदेश में माटी को नमन, वीरों को वंदन की भावना के साथ इस अभियान के तहत अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा पंचायतों में कार्यक्रम हुआ, जिसमें पच्चीस हज़ार से ज़्यादा अमृत वाटिकाओं का निर्माण किया गया और सत्रह लाख से अधिक पौधों का रोपण हुआ।
अट्ठाईस हजार पंचायतों और पंचावन हजार गाँवों में जिस उत्साह से मेरा माटी मेरा देश प्रोग्राम का कार्यान्वयन किया है, वो सचमुच बहुत ही उल्लेखनीय है। आज तक पच्चीस हजार से ज्यादा अमृत वाटिकाएँ लगाई गई हैं और सत्रह लाख से ज्यादा पौधों का पौधारोपण हुआ है। ये केवल शासकीय अधिकारी द्वारा या शासकीय कार्यालय द्वारा किए गए ऐसा कतई नहीं है। इसमें सचमुच की जन भागीदारी है। लोग इसमें हर लेवल पे इन्वॉल्व थे।
बैठक में नेहरू युवा केंद्र, ग्रामीण विकास विभाग, राष्ट्रीय सेवा योजना, आकाशवाणी और दूरदर्शन सहित अन्य विभागों के प्रतिनिधि शामिल हुए।
नागपंचमी का त्योहार आज धार्मिक परंपराओं और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। साल में एक बार नागपंचमी के अवसर पर खुलने वाले उज्जैन के भगवान श्री नागचंद्रेश्वर के पट रात्रि बारह बजे खोले गए। पंचायती महानिर्वाणी अखाड़े के महंत विनीत गिरी महाराज ने विधि विधान से श्री नागचंद्रेश्वर भगवान का पूजन अर्चन किया। इसके बाद मंदिर आम दर्शनार्थियों के लिए खोले गए। इसके साथ ही आज सावन के सातवें सोमवार के अवसर पर भगवान महाकाल की सवारी भी निकाली जाएगी। खंडवा ज़िले की पवित्र तीर्थनगरी ओंकारेश्वर में भी आज दोपहर में भगवान ओंकारेश्वर और ममलेश्वर की महासवारी निकाली जाएगी। मंदसौर, आगरमालवा, नर्मदापुरम, जबलपुर, सतना सहित अन्य जिलों से भी नागपंचमी का पर्व मनाए जाने के समाचार मिले हैं। अब समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय श्री बाबूलाल गौर की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। निवाड़ी जिला हर माह की तरह इस माह भी खाद्यान्न वितरण में प्रदेश की वरीयता सूची में प्रथम स्थान पर रहा। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत 22 अगस्त को टीकमगढ़ ज़िले से 200 यात्री ट्रेन से द्वारका के लिए रवाना होंगे। बैतूल ज़िले के 133 शासकीय हायर सेकेंडरी स्कूल के कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं में शालाओं में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली 248 मेधावी छात्र छात्राओं को निःशुल्क ई स्कूटी की सौगात मिलेगी। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।